ओम नमाशिवाये जेश्ट मास क्रिष्ण पक्ष सश्ठी तिथी रवी बार दिन में तीन बज़कर पचास मिनद तक लगी रहेगी तत्पस्चात सप्तमी तिथी प्रारम हो जाएगी चंद्रमा आज उत्तरा साढ़ा नक्षतर में चलते रहेंगे जिसके नक्षतर स्वामी सूरी देव हैं आज के जन में जातक सुंदर, लंबे शरीर वाले, सुखी, सात्रिक गुरो वाले और धनी होते हैं ऐसे जातक दानी, दयालू प्रवृत्ती वाले, एस्वरेशाली और स्वाहिमानी होते हैं ये आकर सक गत्तितो वाले, घर और समाज में मुख्य भूमिका निभाने वाले, अध्यान शील, कानून का आदर करने वाले और सरकारी छेत्रों से लाव पाने वाले भी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, सनी और सूर्य की इस्थिती अनकूल रही तो पूर सफल होंगे चंद्रमा आज सुबा सवा आठ वजे से मकर रासी में चलते रहेंगे, जिसके राषि स्वामी सनी देव है मेश रासी के जातक आज के दिन कारे छेत्र में सफल रहेंगे और संबंधित कारियों में बैस्ता बनी रहेगी आज केतू, मंगल और चंद्रमा तीनों आपके दस्वे घर में बिराजमान हैं आत्म बिश्वास और सकारादमा कूर्जा अस्तर आपके हर काम को सफल बनाएंगे पत्नी की वेरणा और सलाह से आपके भागी में बृद्धी होगी और लाव मिलेगा मगर थोड़ी मानसिक उल्जन बनी रह सकती है अध्यान अध्यापन के लिए समय अनकूल होगा कारे छेतर में पूजी निवेश का योग चल रहा है साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा सामाजी प्रतिष्ठा में बृद्धी होगी और पिता के स्वास्त के प्रतिचिंता बनी रहेगी ब्रिश राशिके जातकों के लिए आज का दिन कारे छेतर की ब्यस्तता और अपने बुध्धी कोशल के इस्तिमाव से सफल्ता में व्यतीत होगा ब्यावसाइक अनकूलता बनी रहेगी नय ब्यावसाइक योजनाओं के लिए समय अनकूल है आठिक लाहमन मुताबिक मिलता रहेगा पारिवारिक मामलों में سبح समाचार मिल सकता है शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी धार्मिक भावना बल्वती होगी और देव दर्शन के योग बनते हैं साथ ही पारिवारिक सदसों के स्वास्त पर भी घ्यान देना चाहिए मिथुन राश्ची के जातकों के लिए सामाजिक प्रतिष्ठा, ब्यावसाईक सफलता और अधिकारियों की प्रिरणा से कारे सिर्धी का दोर चल रहा है नई योजनाओं को कारे रूप में बदलने का समय अनकूल है आपकी योजनाई लाफजायक पर सितियों में बनी रहेंगी नई योजनाओं की साजेदारी सफल रहेंगी संबंधित कारियों में यात्रा या प्रवास की स्थिति संभावित है पतनी की व्रेरणा लाफजायक सिद्धोगी, सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी संतान संबंधी सुख समाचार मिल सकता है और स्वास संबंधी सावधानिया दखनी पड़ेंगी करकरास के जातकों को अपने कारे छेतर में प्रवल आत्म विश्वास और मेहनत करने की प्रवरित्ती बनी रहेगी और निर्तित करने का मौका मिलेगा नौकरी करने वाले करमचारियों को उन्नती और लाव के मौके मिलेंगे मगर कुछ मामलों में पूरानी दिक्कतों की पुनराविती संभावित है कारे छेदर में बिरोधियों से परेशानी भी खड़ी हो सकती है मगर मन में नगारात्मक विचारों को ना लाएं और समस्याओं का समाधान करने में आप सफल रहेंगे पारिवारिक तनाव की इस्तिती पैदा हो सकती है विद्याथियों के लिए आज का दिन असमंजस भरा रहेगा आर्थिक अनकूलता बनी रहेगी मगर पारिवारिक सदस्यों के स्वास्त पर ध्यान रखना चाहिए सिंग रासी के जातकों के लिए सारीलिक स्वास्त और मानसिक सोच दोनों प्रभावित रहेगी चंद्रमा मंगल और केतु आपके छठमे भाव में चल रहे हैं कामों में अडचन, रुकावट और मानसिक अंतरदंद का संकेत मिलता है इसलिए आज संयमित जीवन गतीत करना चाहिए फिर भी पेट संबन्ती समस्चाएं संभावित हैं नई योजनाओं के लिए आपका आद्म विश्वास और उर्जा आस्तर सहायक सिद्धोगा आर्थिक और संकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में मन मुताबिक उत्साह बना रहेगा कन्या राशी के जात्कों का आद्म विश्वास और उर्जा आस्तर ब्यावसायक द्ष्टिकोण और कारिक शेतर के प्रतिके इंजित रहेगा कार योजनाओं के उचित प्रबंधन की देख रेख और विश्टार में सफल रहेंगे हाला कि मा के स्वास्त की चिंता और पारिवारिक दबाव मुख्यूस करेंगे आपकी व्यावसायकी योजनाएं फलिभूत होंगी और नए निवेश का प्रस्ताव मिल सकता है आथिक वक्ष अनकूल रहेगा अध्यान अभ्यापन में व्यावधान संभावित है मित्रों का सहयोग मिलेगा और ग्रिहोप योगी वस्तुओं में व्रिध्धी होगी तुला राशी के जातकों को पारिवारिक सहयोग और सामाजिक प्रेरणा मिलती रहेगी भूमी मकान या वाहन संभन्धी मामलों का योग चल रहा है और नई योजनाओं के प्रस्ताव लाफजायक होंगे रचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे रुकी हुई योजनाओं की शुरुवात हो सकती है मगर मा के स्वास्त के प्रतिचिंता बनी रहेगी विद्याथियों के लिए समय अनकूल रहेगा संतान संभन्धी सोव समाचार मिल सकता है वैवाहिक प्रयास सार्थक होंगे आर्थिक पक्ष सामान रहेगा और सामाजिक समारोह में सामिल होने का मौका मिलेगा ब्रिश्चिक राशिके जातकों के दिढ़ इच्छा सकती और आत्म विश्वास कारिच छेत के प्रति केंदित रहेगा और विभागिये कामों में नेत्रित करने का मौका मिलेगा आपके उत्सा आर्थिक लाव को गती देंगे धन सम्मंदी लेन देल में सावधानी रखनी होगी साजेदारी आज के लिए उचित नहीं होगी मंगल और केतु के साथ चंद्रमा के होने से मन का अंतरदौंद परेशान करेगा और नकारात्मक विचारों का उतार चढ़ाओ संभावित है वाहन सावधानी से चलाएं शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी साथ हैं स्वास पर आवर्शक सावधानी बनाए रखें जटिलताएं संभावित हैं धनु राजिके जात्कों की सकारात्मक विचा हर काम को सफल बनाने के लिए सक्षम होगी मेहनत करने की प्रवरित्पी और दिड़ विश्वास बढ़ा रहेगा अपनी आंतरिक उर्जा को बनाए रखें मगर वाणी की तीवरता और प्रकरता में लचीनापन लाना उचित होगा आर्थिक लाव के नए उसर मिल सकते हैं मंगल केत्व और चंद्रमा आज आपकी राशी पर ही चल रहे हैं उर्जा अस्तर ग्रिण विश्वास और काम करने की छमता में अभूर पुरू विकास होगा अच्छे और सुख काम का संयोग आज बना हुआ है व्याभारिक पक्ष सक्री रहेगा गचनात्मक प्रयास सार्थक होंगे अध्यान अध्यापन के लिए समय अनुकूल रहेगा व्यवाहिक प्रयास सार्थक होंगे आर्थिक अनुकूलता बनी रहेगी और पारिवारिक सुख सभार्द में बृद्धी होगी मगर स्वास संबंदी आवसक सावधानी बनाए रखें कुम्भरास के जातक अपने बुद्धी कोशल का परिचय देंगे और सकारात्मक द्रेट विश्वास बना रहेगा मगर स्वास संबंदी आवसक सावधानी रखनी होगी मौसम संबंदी समस्याएं संभावित है मानसिक तनाव और अनावसक खर्च हो सकता है मगर ब्यावसाई की योजिनाओं के लिए समया नकूल है आर्थिक लाव के इस्तुक्ती बनी रहेगी वाद विवाद संबंदी मामलों में शांती बनाए रखें संतान संबंदी चिंता बनी रहेगी अध्यान अध्यापन में मेहनत अधिक करनी पड़ेगी और धार्मिक यात्राएं संभावित हैं मीन राशी वाले जात्कों के कारिशित से सुपून मिलेगा और आर्थिक लाव में ब्रिद्धी होगी मगर मन गुप्त सत्रूओं से ससंकित रहेगा हाला कि अपने उपर आलस से और नकारात्मक विचारों को हावी ना होने दे योजनाओं के विकास की दर और आथिक लाव में उतार चड़ाव की पूर्ती करने की कोशिश करें अधिक जोखिम बरा आथिक निरणय उचित नहीं होगा मगर आथिक सहयोग मिलता रहेगा विद्याथियम के लिए समय अनुकूल रहेगा मगर संतान संबंधी चिंता बनी रहेगी और ग्रिहोपयोगी वस्तूओं में बृद्धी होगी आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए